दोस्तों, आपने पहली वीडियो में चेचिस देखा होगा, या eicher का चेचिस आया अपने पास। देखिए मॉडल दिखाते हैं आपको इसका। तीस अठारह है डबल केबिन के अंदर इसकी बॉडी का काम शुरू कर दिया गया है। तो कुछ भाई बोलते हैं नीचे का नहीं देख पाते भाई, हम बाद में फर्श डल जाता है या बॉडी बनने के बाद। तो आज मौका मिला आपको नीचे का भी दिखाएंगे क्या कुछ काम किया जाता है नीचे ढांचे में, क्योंकि इसके ऊपर अभी फर्श कंप्लीट नहीं पड़ा है। तो ये देख सकते हैं आप नीचे दोस्तों, नीचे ये पाँच ढाई का चैनल दिया जाता है और जो ये लंबा चैनल है ये पाँच ढाई का है। और इसके अंदर आपको दिखाएंगे अभी यहाँ पर पंच भरे जाते हैं छोटे छोटे, अभी दिखाते हैं आपको। ये रहा, ये रहा, ये देखिए दोस्तों, ये रहा। ये सपोर्ट के लिए दोस्तों तीन चार पंच भरे जाते हैं इसके अंदर। एक ये रहा, ये देखिए, और एक थोड़ा सा आगे ये रहा कोने के ऊपर, तो आपको ये दिख पा रहा होगा। ये देखिए, दिख रहे होंगे आपको दोस्तों, दो तीन पीछे हैं और एक ये रहा और एक ये आगे है। तो ये तो पांच ढाई के चैनल के अंदर दोस्तों पंच भरे जाते हैं सपोर्ट के लिए। और ऊपर से जो ये ढांचा बनाया जाता है तीन डेढ़ का चैनल दिया जाता है। यहाँ पर तीन डेढ़ के चैनल के साथ चालीस चार का एक नक्का लगाया जाता है और एक चैनल के साथ में ये देखिए, हर एक चैनल के साथ में मिलेगा, उस साइड भी और इस साइड भी। और आप रकाब की बोलते हैं दोस्तों, दो रकाब डालते हैं हम इसमें, लेकिन रकाब डालने की ज़रूरत नहीं है। आप देखिए कितना हैवी सिस्टम किया जाता है। ये देखिए, ये नक्के बना के लगाए जाते हैं और देखो कितने गहरे गहरे नक्के हैं, आप देखते जाना। ये पीछे से देखिए कि कंपनी के होते हैं दोस्तों, किसी में एक सुराख होता है तो एक नट लगता है, किसी में दो होते हैं तो दो लगते हैं। ये देखिए बिल्कुल साथ साथ में ही है। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, आप गिनना एक बार, एक दो और ये देखिए तीन, ये चार, ये पांच और छः, सात, आठ और ये नौ। नौ नक्के दोस्तों एक साइड में लगने के बाद बताओ बॉडी कहाँ से हिल सकती है। तो आप इसकी टेंशन मत लिया करो कि बॉडी नीचे से हिल जाएगी, ये तो आप बिल्कुल भूल जाओ। बिल्कुल हैवी काम किया जाता है। पूरी वीडियो आपको पूरी बॉडी बनने के बाद दी जाएगी। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, या और किसी भी तरह की बॉडी के बारे में जानकारी चाहते हो तो आप कमेंट कर देना। टाइम मिलने पर हम आपका जवाब ज़रूर देंगे। धन्यवाद दोस्तों वीडियो पूरा देखने के लिए।